अरे फ्रोट भाई, क्या कर रहो भाई, इतनी देर हो गई, कब से सो रहा है, उठ जाओ ब्रोँ आरे यार, सोने दे दे भाई, तेक तो इतनी दिन के बाद बीच में आए है अपन लोग अरे भाई, आप या की दे करोगे, क्या देख लिया पहरे, ये देखो ब्रो, क्या देख लिया तुने, अरे भाई, आप या की दे करोगे, ट्रेनीटर आगया है ब्रो, ट्रेनीटर, ट्रेनीटर क्या होता है बाई, अरे पहले आप उठो तो ब्रो, आरे बोलो यार, सोने भी नहीं देते गाईज आजकल यार यह GDA5 में भाई क्यों परिशान कर रहा है प्रोट भाई आप सिच्वेशन ही आता हो गया है अल्राइट डेखता हो क्या और अब है इसकी आख वो क्या है भाई वही तो बोल रहा हो यार यह धीरे धीरे दोस्तेंटोस के पास आती जा रही है और यह तो कोई खतरनाक मॉंस्टर है गाईज अताव मैं यहां पर रिलाक्स कर रहा था मस्त और यह क्या हो गया अच्छे चलो लाइफगार्ड से पूस्ते है भाई वो क्या कर रहा है और यार यह अलग मजे ले रहा है जिंदगी के चल चौप यहां से निकलते हैं इनके भरों से बैठे रहे तो ट्रेनीटर अपने को भी खा जाएगा गाईज वो जिस हिसाब से आ रहा है देख रहा हो आप लोग उसनों अल्रेडी एक बहुत बड़ी बिलियोनियर की यॉट निगल लिये भाई अपने वो बस पहले ऊपर जाने गई ठीक है अपने लोग ने लेस्टर को कॉल कर दिया है और अभी के लिए अपने को अच्छली वेट करना पड़ेगा चलो आगे चलके थोड़े पास से देखते भाई सिचुएशन है क्या गाईज ओके तो गाईज आप लोग देख सकते हो धीरे धीरे अपन लोग थोड़ा पास जा रहे है उसके और भाई जैसे जैसे पास जा रहो ना वो चीज़ बड़ी होती जा रही है मेरे को ऐसा क्यों लग रही है कि अपन लोग को वहाँ तक जाने में बहुत प्रॉब्लम होगा गाईज अपन लोग अगर चाहे तो अंदर से जाके देख सकते हैं मैं सोच तो रहूँ कि भाई अंदर जाके देखूँ बट सिचुएशन जो है बहुत डेंजरस है गाईज अंदर जाने के पहले न अपने को थोड़ा प्रिपेर कर लेना चाहिए और बाहर से मैं इसके उपर नज आता है अरे लेट आज आएगा तो भाई बहुत दिक्कत हो जाएगी अरे यह कुछ ज्यादा पास नहीं आ गई गाईज मेरे को लग रहे है थोड़ा मूव कर रहा है इस चीज़ पर अपन बाद में ध्यान देंगे अभी के लिए अपने को निकलना पड़ेगा यहां पर स ही चड़ चुका है अपन लोग भी बोट के अंदर चल जाते हैं थैंक दोस्तु पो भूले के नहीं अरे हां ठीक आप जाओ लोग लोग देख सकते हैं यहां पर इतनी सारी आखे ब्रो इसकी ओट भाई यह तो बहुत जादा बड़ा है ब्रो और भाई अगर इसका बस चल जादा है ब्रो यह तो लगता है मेंस बैंक बिल्डिंग से भी जादा लंबा है अब वह तो बहुत नहीं पता यह यॉट कहां जा रही है अब नूब्रो मरना है तुमको भाई उसकी आखे हम लोग को देख रही है गाई से वाट भाई बेरे पास एक आडिया है ब्रो लेस अब सीधा चलते रहो बहुत रहा हूँ ब्रो ओल्राइट गाईस अभी सीधा चलना है अपने को देखते है कहां पर ले जा रहे है मिस्तर चौप भाई साब और उसके बाद सीधा वहाँ पहुचता हूँ मैं ठीक है लेट्स गो ओल्राइट गाईस काफी जादा बूट चल का टाइम नहीं है बाकी सब कुछ तो ठीकी लाग लग रहा है और उसके बाद चलते हैं उपर ओल्राइट दोस्तों अपू लोग ने बूट को कर दिया है यहां पर पार्क और आप लोग देख सकतों लहरे जो है वो काफी ज्यादा तेज है बाई एक तो सब्मारीन एती भ अधिया बुट है पानी के अंदर पूरा खारा पानी है अब क्या करोगे दोस्त अपर लोग को ऐसे ही करना पड़ेगा ओल्राइट एक काम करते हैं अपर लोग यहां पर से ऊपर जाने का रास्ता जूंटे गाई यहां पर पानी का जो लेवल है वो बहुत तेई से बढ़ कैसो गाईज मेरेको फाइनली यहां पर एंट्रेंस मिल गई है और अपर डेक पर अपर लोग आ चुके है देख सकतो गाईज यह रहा अपना अपर डेक और यहां पर भाई ओ माई गौड सारे मिलिटरी वालों की ट्रेनिंग चल रही आप लोग देख सकतो क्या तगड़ी यह ट्रेनिटर ने हमला कर दिया है भाई हमारे बारे में नहीं नेको भाई मैं एक ही चीज चाहता हूँ कि अगर तुम्हें हमसे कोई बदाता है यह तो बताओ हमें गवर्मेंट ने परभिशन नहीं दिया अभी तक उस पर हमला करने के लिए अच्छा है ऐसा है क्या तो लोग यहाँ पर देश के लिए जरूर कुछ करना चाहेगे अब बस मेरे को रेडी होना पड़ेगा चलो फड़ा फड़ा फट से रेडी हो जाते हैं आप लोग देख सकते हम लोग को भाई कूबा गेर का सारा सेट मिल चुका है चौप को अपन लोग बेस के अंदर बहुत ही जादा डेंजरस है वाट भाई जीदा भोलो ना कि आपको ले जाना नहीं है ब्रो अरे भाई तू क्या कर लेगा वहाँ जाके यह बहुत डेंजरस काम है यहाँ पर सिर्फ असली लोग ही जा सकते हैं चलो अरे रे क्या हो रहा है इसको ओके गाईज रेडी हो निकल चुके है and all we need to do इसकी जागर के भाई यह मिसाइल जो है उस बंदे के अंदर फिट कर देनी है Mr. Train Eater भूलना मत भाई अपन लोग तुम्हारे लिए पूरा बराज ले क्या रही है देख रहो भाई बराज फायर करती है एक बार में 8 8 मिसाइल्स आपको क्या लगता ह उसका तो बैड बजने वाला है let's go देखते हैं क्या होता है वैसे मेरे को actually काफी दूर उड़के जाना पड़ेगा मैं literally पता है शहर के एक साइड हूँ and अपने को एकदम दूसरे साइड जाना है all right guys अपने लोग आ चुके हैं यहाँ पर और भाई क्या बताओ काफी लंब क्या तरीके से turn किया है मैंने काम करता हो भाई कुछ और मिसाइल मारते उसके उपर अगर उसके बाद भी काम नहीं हुआ ना फिर देखें क्या करना है guys all right here we go अरे रुक जा भाई all right all right भाई मारते जाओ मारते जाओ एक भी मिसाइल बचना नहीं चाहिए बंदा जितनी मिस अब यहां पर से थोड़ा नहीं हो सकती सारी fire कर देनी अपने को भाई यह तो कुछ होई नहीं रहा है अब मैं करू तो करू क्या आते काम नहीं होगा ब्रो आपको अंदर जाके धमाल मचाना पड़ेगा भाई अरे अंदर जाके कैसे धमाल मचा दू रूक काम करता हूं मै अरे-अरे-अरे-अरे-अरे क्या हो रहा है इसको हेलिकॉप्टर को भाई एक सेकेंड जमीन पर तो उतर जा अल्राइट गाइस अरे टूडिया भाई क्या एकदम छोटू-मोटू सा हेलिकॉप्टर था इनका अब मैं वापस यह से जाओंगा अरे यार अब मेरे को actually मैं फ वाई डाइविंग जाहिए है हाँ और राइट गाईस इतना हुचा है कि भाई इसके ऊपर से कूटा हूँ तो यार गेम को लगता है भाई मैं किसे बिल्डिंग के ऊपर से कूदा हूँ और अंदर का माहॉल कैसा है ब्रो अरे माहॉल तो भाई actually जैसा होना चाहिए वैसा ह अपने पास से मस्त oxygen mask के आप लोग ब्रीद कर रहें underwater और गाईज अभी मेरे को actually इस yacht का ना पूरा का पूरा situation assess करना है क्योंकि करने ले हम लोगो को ये भी बोला था भाई कि ये चीज़ नहीं करोगे तो फिर तुम्हारी मदद नहीं कर पाऊगा और यार अंदर जाने का रास्ता नहीं है उधर से ट्राई करता हो रुको भाई चलो अंदर डाइव करो और आप लोग देख सकते हो भाई भाई ये बहस की आँक जट देखना इसका पेट देखना तुम इसने कितना अंदर तक इंगल्फ कर लिया है भाई ये तो अल्मोस्ट पूरा शिप खा लिया भाई इसने फॉट भाई, situation dangerous, अब क्या करें, भाई, मेरेको तो लगता है न, अपने कुछ सबमरीन ला करके, इसके मूँ के अंदर घुसा करके, तीन-चार बॉम प्लांट करके फोड़ देना होगा, भाई, ऐसे तो काम चलने वाला नहीं है, इस बंदे का, फॉट भाई, लेकिन सबमरी क्या हो गया ये, गाई, अपने लोग जब तक इसके अंदर एक्स्प्लोर कर रहे था न, आप लोग देखो, ये कितनी अंदर आ चुकी, अरे, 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 मूव करते जा रहा है भाई, ये, मैं बता रहो गाई, देखो, इसने थोड़ा सा लॉस सेंटोस खा लिया है, वह और आगे बढ़े जा रहा है, अबे, रुक जा ब्रो, अरे, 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 भाई, वाई, कितना अंदर जाएगा ये, गाईस, गया, लॉस सेंटोस पर हमला हो चुका है, गाईस, पहले ही बोल रहा था आप लोग को, और अब तो बेरोको ये भी नहीं पता है, भाई, क स्टिकी बॉंब्स और अपर लोग उनको यहाँ पर लगा सकते हैं, और होपफिली उनके ब्लास होते के साथ ये चीज जो है, सिंक कर जाए, क्या बोलतो, लेकिर उसके लिए हम लोग को यहाँ पर से निकलना भी पड़ेगा, चलो फड़ा-फड से पहले तो मैं उनको लग लग गया, कहीं तो लगा है, ओके, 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 लग गया, चलो भाई, चार बॉंब अपर लोग ने इधर लगा दी, अब टाइम में थोड़े बॉंब उधर भी लगा देते हैं, और होपफिली उसके बाद भाई ये चीज दूब जाएगी, और कैसे नहीं रास्ता जो है तो डेंजरस होने वाला है, होफिली यहाँ पर एक लैडर थी ना, उस लैडर को पकड़ के मैं आ जाओ, वो दिखो उसने लैडर भी खाली भाई, बहुत बढ़िया, अब अपना काम आसान हो गया है, ओल राइट गाईज, अरे पानी, रुख जा ब्रो, चलने का भी रास्तानी, अल्मोस्ट खतम हो चुका है, मैं यहाँ पर से आगे कैसे बढ़ूँगा, वेट अ मिनिट, इधर से जम्प, अरे कर ले, क्या भाई, कैसा नूबडा है, यहाँ से कूद भी नहीं रहा है, थोड़ा सा जगा चाहिए बेर को, ओके हो गया, चल चल जल्दी, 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 we don't have time, भाई, उदर के stairs गए, उदर के stairs गए, उदर के stairs है क्या, अचाहां, इधर के stairs भचे वे, भाई, कैसे निकला हूँ इसके अंदर से, यार, इन सीडी है, यह सीडिया ना होती ना भाई, मैं तो भाई, निकल भी निए पाता है, इसके अं जाना शुरू हो जाएगी थोड़ी दिर में समुंदर की गहराई में मिलेगी तो चलो देखते हैं यह सचाई है या फिर जूट है गाईज लेट्स गो पूम ओके एक्स्प्लोजन हो चुका है और अब हम लोग को वेट करके देखना पड़ेगा क्या होता है गाईज ओल्राइट गाईज थोड़ा टाइम हो गया है मेरे को वेट करते वे और आप देख सकते हो यह थोड़ा सब पीछे जा चुका है अट भाई लगता है आपका स्ट्राटीजी काम कर रहा है ब्रो बाई स्ट्राटीजी का तो नहीं पता लेकर यह ना काम करे ना मेरे पास देख कर रहा था ओर ठोड़ा तो लगता है वो अंदर चला गया है ना को चलो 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 अंदर चलते एक तो यार इसके साथ चलने में भी दिक्कत होती है यह चपर-चपर बहुत ज़्यादा करते और राइट लेग्श ऑप फॉर दयो फोड़ा अब होगा तो मजा आ जाए कर दिया है even though time बहुत जादा लग गया लेकिन आप लोग देख सकते हो अब ये समुंदर की यहराई में और मेरे को actually पता है इसकी लाश को ठिकाने लगाना पड़ेगा इतना जादा बड़ा monster अगर इस समुंदर में मरा हुआ है ना तो guys समुंदर का पानी भी जो है वो लेने भाई वो तो अच्छा ही कि अपना मूँ बंद नहीं करता है नहीं तो सोचो guys क्या होता अपन लोग का अगर आप लोगो को यह वीडियो देखके मजा आया और अगर आप चाहते हो कि मैं इसका पार्ट टू लेकर क्या हूँ तो फड़ा फड़ से लाइक बारो guys मेरे को भी उतनी excitement इस वीडियो की जितनी आपको है comments मों पताओ आपको और किस किस चीज के उपर वीडियो चाहिए but that is it train eater monster की कहानी को आप लोग continue करेंगे maybe some other day तब तक के लिए thanks for watching and stay frosty